नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? जनवरी की भयानक ठंडी में बचने के बाद में हाजिर हैं आपके लिए फरवरी के महीने में खबर लेकर के। दरअसल खबरें तो आपके पास में पहले से ही आ जाती, न्यूज़ तो व्हाट्सएप ग्रुप के जरिए, यूट्यूब प्रोपेगेंडा के जरिए, फेसबुक लाइव्स के जरिए आपके पास में फैक्ट और न्यूज़ शॉर्ट वीडियो के रूप में आ ही जाते हैं। या तो वो किसी फेसबुक पेज से आए या किसी ट्विटर अकाउंट से आए या किसी, अब आपको इतना नहीं पता रहता है, इतनी पब्लिक इनोसेंट नहीं है, इतनी पब्लिक जानकार नहीं है कि वो सही गलत का पता लगा सके। अब अगर मैंने आपको कोई फैक्ट बताया है वो सही है या गलत आपको पता नहीं लगेगा, इसीलिए इसकी जांच पड़ताल हम लोग करेंगे। मैंने इस चीज़ को स्टार्ट किया है कि जो भी न्यूज़ आपको दिखाई जा रही है वो ये किसी प्रोपेगेंडा से में तो नहीं उलझी हुई है, उनको दिखाने के लिए हमने चार फ्रंट डिवाइड किया है। दरअसल स्टार्ट करते हैं लोल के अंदर। पॉलिटिकल लोल के अंदर सबसे बड़ी खबर आई है वो है झारखंड के जो <clears throat> झारखंड के जो मुख्यमंत्री हैं hemant soren, hemant soren का झिंगा लाला हो गया। दरअसल
अच्छा।
hemant soren को चीफ मिनिस्टर होते हुए उनको इस्तीफा देना पड़ा। hemant soren जो झारखंड के मुख्यमंत्री थे मौजूदा काल में, दरअसल उन पर आरोप ये था कि उन्होंने रांची के अंदर कुछ आर्मी की लैंड को इलीगल तरीके से बेच दिया था, उनके उन्होंने रिश्वत ली थी। ये ईडी के आरोप उनके ऊपर लगाए गए हैं। ईडी जो कि सेंट्रल एजेंसी है, सीबीआई एक सेंट्रल एजेंसी है जिनके जो डायरेक्टली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अंडर में काम करती है। और hemant soren को गिरफ्तार करने का पीछे बीजेपी का इरादा, कुछ एक्सपर्ट ये मान रहे हैं कि उन बीजेपी का टारगेटेड काम ये था कि hemant soren को सालों से परेशान किया जा रहा था। दरअसल उनके अकॉर्डिंग माने तो जब से उन्होंने चीफ मिनिस्टर पद की शपथ ली थी उसी वक्त से बीजेपी उनके पीछे पड़ी हुई है। भ्रष्टाचार के आरोप में ईडी उनके पीछे पड़ी हुई है, यानी कि ईडी के कई सारे आरोप हैं उनके ऊपर भ्रष्टाचार के। जब ईडी ने उनके घर दिल्ली में ऊपर छानबीन की तो दिल्ली के अंदर उनके घर से 36 लाख का कैश और एक बीएमडब्ल्यू कार निकली।
नहीं, मैं नहीं मानता। अरे!
दरअसल एक सोशल योद्धा पूरे झारखंड का भला करते करते अपना खुद भला कर बैठे, उन्हीं पर आरोप ये लगा है। तो इसी के लिए वो अभी ईडी की कस्टडी में है, इसलिए उन्होंने सीएम पद से इस्तीफा दे दिया है और चंपई सोरेन को झारखंड का नया सीएम घोषित कर दिया गया है। जब भी सरकार इस तरह से गिरती है तो जो झारखंड के अंदर जो सरकार है वो गठबंधन की सरकार है, यानी कि कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा और आरजेडी राष्ट्रीय जनता दल, जिन तीनों पार्टियों ने मिलकर के सरकार बना रखी है। वहीं बीजेपी के पास में झारखंड में इकतीस एमएलए हैं। अब बीजेपी के पास में बहुमत नहीं है, उनके पास में उनचास एमएलए हैं इन गठबंधन के पास में, इनकी पूर्ण बहुमत की सरकार है। लेकिन इन्होंने हॉर्स राइडिंग यानी कि एम
कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर।
एम एल ए को खरीदा ना जा सके, उनको पैसे दे करके सरकार को हिलाया ना जा सके, इसीलिए कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा और आरजेडी ने अपने विधायकों को गाड़ियों में भर भर कर के लिए हैदराबाद के लिए शिफ्ट कर दिया है। यानी कि हम एमएलए को चुन करके भेजते हैं, हमारे लिए विकास करेंगे, लेकिन ये भी खरीद जाते हैं। जैसा महाराष्ट्र के अंदर हुआ था, कई सारे राज्य कर्नाटका के अंदर हुआ था, मध्य प्रदेश के अंदर हुआ था, या रात ही रात में एम एल एस को पावरफुल पार्टियां खरीद लेती हैं। पावरफुल पार्टियां, इनके पास में पैसा है, शक्ति है, Power है, वो कुछ भी कर सकती है। इसी
सही पकड़े हैं।
इसी डर से उन्होंने कांग्रेस ने अपने विधायकों को और झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायकों को हैदराबाद में शिफ्ट कर दिया। कुमार के जो गठबंधन की सरकार है वो है हिंदुस्तान आवामी मोर्चा। उनके जो अध्यक्ष है वो है jeetanram manjhi। jeetanram manjhi को एक मिनिस्ट्री दी गई है गठबंधन के लिए। उनके चार विधायक हैं गठबंधन में, उन्हीं के उन्हीं के ऊपर ये बिहार की सरकार टिकी हुई है। उन्होंने डिमांड की है कि मेरे को दो मिनिस्ट्री चाहिए, नहीं तो वो बगावत पर आ जाएंगे और नीतीश कुमार की फिर सरकार गिर सकती है। ये ऐसे रूमर्स मीडिया के अंदर।
हमारे यहाँ ऐसा ही होता है।
इस सेगमेंट में मेन खबर है फ्रांस के अंदर। फ्रांस के अंदर जो फार्मर्स हैं वो प्रोटेस्ट करने लग रहे हैं। भैया यहाँ पे फार्मर भी कैसे प्रोटेस्ट करते हैं आप जान करके चौंक जाएंगे। दरअसल जो फार्मर है, यहाँ के किसान है, उन्होंने क्या किया है कि जो वर्ल्ड की सबसे फेमस पेंटिंग है, सबसे जो मोनालिसा की मोनालिसा की फेमस पेंटिंग पर सूप फेंक दिया, यानी कि सब्जी डाल दी। अब इसके पीछे यहाँ के अजीबो-गरीब तरीके से सरकार के खिलाफ में धरना प्रदर्शन करते हैं, अपना विरोध जताते हैं। यानी कि जो सरकार की ऑफिस होती है ना, उनके सामने जो गोबर ले जा करके और जो फार्मिंग का वेस्टेज है उसको ले जा करके डालते हैं और उठाते रहो। मतलब कुछ भी यार, किसान फ्रांस की जनसंख्या के दो से तीन परसेंट हैं। दरअसल ये प्रोटेस्ट क्यों करने लग रहे हैं, लेकिन अगर ये भारत में ऐसा कर देते, अगर किसी पेंटिंग पे इस तरह की हरकत कर देते तो भारत का मीडिया तो उन पर खालिस्तान का टैग लगा ही देता। वास्तव
अरे झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोल रहा है।
में सही कह रहा हूँ गलत? वास्तव में सही कह रहा हूँ यार। मैं तो ऐसा ये तो समझ लो पहले क्यों प्रोटेस्ट कर रहे हैं। दरअसल प्रोटेस्ट इसलिए कर रहे हैं जो बाहर से जो जैसे वहाँ के जो फार्मर हैं वो दो से तीन परसेंट जनसंख्या खेती बाड़ी करते हैं, लेकिन गवर्नमेंट ने क्या किया है कि जो एग्रीकल्चर डीजल है, जो ट्रैक्टरों में यूज किए जाने वाला डीजल, भारत के अंदर तो ऐसा सिस्टम आज तक बन ही नहीं पाया है कि जो हम कॉमर्शियल अपने व्यापार के लिए डीजल का प्रयोग करते हैं वो को उसको अलग किया जाए और जो किसान जो डीजल का प्रयोग करते हैं उसको अलग किया जाए। उसके किसानों के पास में इतनी आय नहीं होती है, वो इतनी इतने टैक्स डीजल पे इतना बढ़ा हुआ टैक्स क्यों दें। तो फ्रांस के अंदर ये पहले से ही सिस्टम है, इसलिए जो एग्रीकल्चर डीजल है उसके टैक्स गवर्नमेंट ने उसके दाम बढ़ा दिए, पहली बात। दूसरी बात ये है कि जो भी फ्रांस के अंदर किसान फसल की पैदावारी करते हैं उसकी उनको अच्छी कीमत नहीं मिल पा रही। यानी कि भारत के अंदर मिनिमम मिनिमम सपोर्ट प्राइस का एक सिस्टम है, ऐसे फ्रांस के अंदर कोई होगा, लेकिन उनको जो उनकी लागत है फसल के अंदर वो आ, <laughs> कीमत नहीं मिल पा रही है। इसलिए क्यों वो क्यों नहीं मिल पा रही है? क्योंकि फ्रांस सस्ती जो पैदावार है दूसरे देशों से एक्सपोर्ट करके अपने देश में मंगा लेता है, इसलिए उनके जो उन्होंने पैदा किया हुआ उनका अन्न अनाज है उसकी कीमत डाउन हो जाती है। ऐसा इंडिया में ऑलरेडी होने लग रहा है। पिछले साल 2020 में कोरोना काल में जो सरसों के रेट थे वो दस हज़ार को टच कर गए थे, लेकिन गवर्नमेंट ने बाहर से पाम ऑयल को एक्सपोर्ट करना स्टार्ट कर दिया। फार्मों किसानों की यहाँ पे बुरी हालत है, पाँच से चार हज़ार रुपये क्विंटल के हिसाब से सरसों बिक रही है मार्केट में। इतनी बुरी हालत हुई है, लेकिन किसी को क्या करना। सेगमेंट में चौथी बड़ी खबर है वो है Chandigarh के मेयर इलेक्शन। Chandigarh के अंदर मेयर के इलेक्शन होते हैं। दरअसल माजरा क्या है इसको समझिए। यहाँ पर छत्तीस जो नॉमिनेटेड पार्षद थे वो काउंसिल थे वो वोट डालते हैं। छत्तीस यानी कि पहले से ही डिसाइड था इंडिया अलायंस और कांग्रेस और आम आदमी पार्टी ने मिलकर के उनके पास में बीस वोट थे और बीजेपी के पास में सोलह वोट थे। तो बीजेपी ने दूसरी ट्रिक लगाई। दरअसल बीजेपी के ही कार्यकर्ता थे अनिल मसीह, उनको प्रिसाइडिंग ऑफिसर इलेक्शन कमीशन का बता दिया जाता है। आरोप उन पर यह है कि उन्होंने जो आठ वोट जो इंडिया अलायंस के थे गठबंधन के उनको रद्द कर दिया। भाई साहब कुछ भी उनको रद्द कर करके बीजेपी की जीत करवा दी कैसे भी। और लेकिन जब उनसे प्रेस
आप एक नंबर कमीने हो। तो हूँ मैं हूँ।
प्रेस ने ये सवाल पूछा तो किस तरह से जीभ को आ, आ, मतलब स्पष्ट रूप से जवाब नहीं दे पा रहे हैं, तो ये इनके ऊपर पॉइंट उठता है।
क्या रीजन था कि आठ इनवैलिड निकाले गए बैलेट पेपर?
वो जो देखिए वो जो वहाँ पर जो इनवैलिड इनवैलिड जो वोट्स है उनपे जो उनके मार्क्स होते हैं कुछ टिक मार्क।
पता है ना आप सबको? नहीं पता है, कहाँ पता है? हाथ ऊपर करो किसको पता है।
आप बताएं कमेंट में ये सही उत्तर दे रहे हैं, उन्होंने गलत किया है या ठीक किया है। अगर उन्होंने ठीक किया होता तो उनकी जीभ तुरंत सच बोलती और सच बोलने में कभी जीभ लड़खड़ाती नहीं है। सबसे बड़ी इस सेगमेंट में खबर है वो है भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक। दरअसल भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक एक तरह की एक रिपोर्ट बनाई जाती है जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा निकाली जाती है। इसके अंदर जो देशों को नंबर दिए जाते हैं, अगर किसी को किसी देश को सौ नंबर दिए जा रहे हैं, जैसे मैं एक स्टूडेंट हूँ, मैं किसी एग्जाम को देने गया, मेरे सौ नंबर आ रहे हैं तो मेरे मैं बिल्कुल ज़्यादा मेहनती हूँ, पढ़ने वाला हूँ। ऐसे ही देश के अंदर अगर उसके सौ नंबर आ रहे हैं, नब्बे नंबर आ रहे हैं, तो उसकी यहाँ पे बहुत कम भ्रष्टाचार है, वहाँ पे ईमानदारी है सरकार के अंदर। लेकिन उसके जैसे ही सौ से घटते जा रहे हैं, अगर जीरो नंबर आ रहे हैं तो वो सबसे ज़्यादा भ्रष्ट देश माना जाता है। तो अस्सी देशों में से तिरानवेवां नंबर मिला है, यानी कि हम एक सौ अस्सी देशों में से तिरानवेवीं नंबर पर हैं भ्रष्टाचार करने में। भ्रष्टाचार करने में हमको नंबर मिले हैं उनतालीस, यानी कि तैंतीस परसेंट का क्राइटेरिया लगाएंगे तो पास तो हो ही जा रहे हैं हम। इतना भ्रष्टाचार है भाई साहब। यूपी गवर्नमेंट के हाल को सुनिए। दरअसल यूपी गवर्नमेंट में इतनी बुरी तरह से भ्रष्टाचार हो रहा है। हरदोई हरदोई के अंदर जो मतलब हरदोई के अंदर गौशालाओं के लिए भूसा खरीदा जाता है। भूसा खरीदने के नाम पे सरकार से दो करोड़ दो करोड़ साठ लाख रुपए का घोटाला कर दिया जाता है। दरअसल चालीस गौशालाओं के लिए भूसा खरीदा जाता है, जिसमें जो इससे संबंधित अधिकारी हैं उनके पास में रिपोर्ट ही नहीं है कि भूसा इतना कहाँ से आया। उनके पास में जब अभियोक्ता के द्वारा रिपोर्ट मांगी जाती है तो रिपोर्ट नहीं है। अब दो करोड़ साठ लाख का जो प्रधान सचिव है, सचिव मिलकर के तो इस घोटालों को कर नहीं सकते, बड़े बड़े अधिकारी इसमें लिप्त होंगे। इसके लिए जांच कमेटी तो बना दी गई है, लेकिन उनकी जांच को कौन चेक करेगा। दरअसल इस देश की जनता को ज्ञानवापी मस्जिद और मंदिर की राजनीति से टाइम मिले जभी तो। दरअसल यूपी के ही एक एमएलए है जो बीजेपी गवर्नमेंट सरकार के एमएलए है, सलम मणि त्रिपाठी। जब बिहार के अंदर सत्ता परिवर्तन होती है तो उनका एक कमेंट आता है, बिहार शिक्षक भर्ती में भ्रष्टाचार करने की आ, करने की आरजेडी की कोशिश पर सरकार गिरी, नीतीश जी का उदाहरण प्रस्तुत किया है। उसके रिप्लाई में राजेश साहू लिखते हैं, भाई साहब यहाँ तो उल्टा चोर कोतवाल को डांट रहा है, हाल है कि वो वाला हाल है। यूपी में छः साल हो गए छात्र शिक्षक भर्ती के लिए तरस गए। बीजेपी के एमएलए हैं वो टारगेट कर रहे हैं दूसरे राज्य की सरकार को ट्रांसपेरेंसी को लेकर के, यानी कि उनको पता है ये खुद जन जज बने हुए हैं, लेकिन अपने राज्य के अंदर इस तरह से भ्रष्टाचार वाले काम होने लग रहे हैं, उन पर लगाम नहीं लगाएंगे। मतलब एक दूसरे पे ब्लेम एंड गेम करेंगे। दो करोड़ दो दो करोड़ साठ लाख छोटा अमाउंट तो है नहीं, इतने बड़े लेवल पर घोटाला हुआ है। बलिया के अंदर मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह के अंतर्गत पाँच सौ अड़सठ लड़कियों की शादी करवाई जाती है, लेकिन वहाँ पर ये वीडियो वायरल हो जाती है। बलिया के मनिया वीडियो वायरल हो जाती है कि दुल्हन अपने आप में गले में माला डालने लग रही है, दूल्हा है ही नहीं, जबरदस्ती लोगों को पकड़ कर बैठा दिया जाता है और जो भी दूल्हे बैठे हैं वो अपने चेहरों को मास्क से ढक लेते हैं, इसलिए किसी को पता न चल जाए। जब ये बाद में पोल खुलती है,
तो हमको बढ़िया ही बैठा दिया तो मैं बैठ गया।
हाँ, किस लिए बैठा दिया जबरदस्ती?
ऐसे ही बैठा दिया था।
हाँ, क्या कहते क्या कहे लो आपको?
हाँ, तो मैं बैठ गया था। बोले थे कि दो तीन हजार रुपया देंगे बैठ जाओ।
हाँ, किस लिए?
शादी के लिए।
शादी के लिए।
दुल्हन दुल्हन कहाँ की थी मालूम है?
मालूम नहीं है।
दुल्हन को मालूम नहीं है।
तो पैसा मिला आपको जो कहा था?
नहीं मिला।
क्यों ना हम एक खेल खेलें?
ये तो लड़का बताता है कि दो तीन हजार रुपये में जबरदस्ती बिठा दिए जाते हैं। इतने लेवल पर भ्रष्टाचार होने लग रहा है। इस भ्रष्टाचार पर लगाम कौन लगाएगा? इस देश की जनता। हम इसको अब आप जागरूक होंगे इन चीज़ों के बारे में, गोदी मीडिया आपको टाइम देगा जब तो आपको पता चलेगा। हमारा
बात तो सही है, <laughs> दौड़ना तो पड़ता है।
आपके सामने एक बड़ा सा रेड बटन है।
हाँ, है, है। आ, दबा दिया, आगे बोलो।
दूसरे सेगमेंट में वीडियो के दूसरे पार्ट में आ गए हैं, वो है पब्लिक मूड। कुछ यूं राजस्थान के एक स्कूल में जो बीजेपी के एमएलए हैं आचार्य हवा हवा महल कॉन्स्टिट्यूएंसी से एमएलए आचार्य मुख्तार बाल मुकुंद वहाँ जाकर के स्कूल में नया ड्रामा खड़ा करते थे। वो वहाँ जाकर के कहते हैं कि ये हिजाब वाले अलाउ मत करो स्कूल में, इसको बंद करो। एक नई controversy और गोदी मीडिया को नया कंटेंट मिल जाता है। कई दिनों तक ये लाइव स्ट्रीम चैनलों पे चलाई जाती है कि राजस्थान के अंदर हिजाब को बैन कर दिया जाएगा, ये कर दिया जाएगा, वो कर दिया जाएगा, फालतू की। लेकिन ये नहीं देखता कि राजस्थान के अंदर बीजेपी को चुना है वहाँ के राजस्थान वासियों ने इस आस में जो कांग्रेस की गवर्नमेंट के अंदर जो भ्रष्टाचार होने लग रहा था, वहाँ के जो पुलिस भर्ती के लिए एक वैकेंसी के लिए एक पोस्ट के लिए पंद्रह लाख का घोटाला होने लग रहा था, यानी कि पंद्रह लाख रुपए दो जॉब लो, इस तरह के घोटाले जो वहाँ का जो नेक्सस गैंग है, जो माफिया गैंग है, पेपर लीक होते हैं राजस्थान के अंदर, उनको सीटिंग अरेंज उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की इनको कोई चिंता नहीं है। इनको नेशनल लेवल पे अवार्ड देना चाहिए, इनको बनना है मतलब नेशनल आइकन। या तो आप धर्म के ठेकेदार बन जाओ, अगर अंदर अगर आपको चुना गया है तो आपका उत्तरदायित्व बनता है कि आप जो राज्य के अंदर जो समस्या उभर करके आ रही है उनका उचित समाधान करें, न कि इधर उधर की जो हिंदू मुसलमान की जो फालतू के फैक्टर्स हैं उसमें जनता का दिमाग भटकाने की कोशिश न करें। जनता भी
सही पकड़े हैं।
भी इसी के लायक है। मुझे तो लगता है जनता को इन इस सारे मुद्दों का मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए। दरअसल ऐसी controversy, अगर आपको हिजाब पसंद नहीं है तो इसलिए आप मुस्लिम समाज के कुछ लोगों को बुलाइए, कुछ उनको शांति रूप से समझा सुलझा बुझा करके एक समिति बनाइए, उस पर काम कीजिए। लेकिन इस तरह के स्टेटमेंट देखने से, एक दूसरे समुदाय को भड़काने से, इसके प्रतिशोध में मुस्लिम लड़कियों ने जयपुर के अंदर एक रैली निकाली। उन्होंने अब अब आप किसी को डायरेक्टली अटैक नहीं कर सकते, लेकिन आप उसके लिए लीगल तरीका अपनाएंगे, उसके लिए एक तरह से सहमति बनाएंगे, एक दोनों समुदाय के अंदर से हारमोनी होगी, तब जाकर के ऐसे डिसीजन लिए जाते हैं। लेकिन इनको क्रांतिवीर थे जो अंग्रेजों से लड़ाइयाँ लड़ते थे, अंग्रेजों से लड़ाइयाँ लड़ते थे, जब उन पर ज़्यादा पब्लिक इकट्ठी हो जाती थी, कानून व्यवस्था नहीं संभलती थी, वो क्या करते थे, धारा एक सौ चौवालीस लगा देते थे। ऐसा ही बिहार के पटना के अंदर हुआ। दरअसल रेलवे ने असिस्टेंट लोको पायलट की छः हज़ार भर्तियाँ निकाली, छः हज़ार पोस्ट निकाली है। मतलब इतने सालों के बाद में छः हज़ार पोस्ट निकाली है और इसका विरोध प्रदर्शन तो होना ही था। युवाओं ने रोजगार की मांग करने के लिए पटना के अंदर विरोध प्रदर्शन किया, कई दिनों तक तो उन पर लाठीचार्ज कर दिया गया और पटना के अंदर पांच अंदर धारा एक सौ चौवालीस ठोक दी गई, मतलब कर्फ्यू लगा दिया गया पूरे पटना के अंदर। मतलब होने क्या लग रहा है, अगर कोई शांति रूप से, अगर शांति रूप से धरना प्रदर्शन किया जा रहा है रेलवे डिपार्टमेंट के अंदर, आपने कई सालों के बाद में ये भर्तियां निकाली हैं, वो भी छः हज़ार, ये जुमला का हम करेंगे क्या? मतलब इतने आ, इस देश के अंदर रोजगार की इतनी बुरी हालात है, लेकिन किसी को आ, कोई लेना देना नहीं है। जो प्रोटेस्ट करता है उसको मार बजा करके चुप करा दिया जाता है। लेकिन वहीं पे एक इशू चलता है, वो होता है ज्ञानवापी। ज्ञानवापी मस्जिद के अंदर हिंदू संगठनों को ये, हिंदू पक्ष को वाराणसी हाई कोर्ट के द्वारा ये अनुमति दे दी जाती है कि यहाँ पे आप पूजा कर सकते हैं। इस तरह से मीडिया, अब मीडिया का जो सेगमेंट है, सारे लोग नोएडा में बैठ करके इसी बात पर चर्चा करने लग रहे हैं कि अब ज्ञानवापी पे ही कब्जा करेंगे। मतलब मैं मुसलमान भाइयों से भी ये कहना चाहूँगा कि आप उन कट्टरपंथी ग्रुपों के जो कट्टरपंथी आपके अंदर जो जत्थे हैं, हिंदू समाज के अंदर जो कट्टरपंथी लोग हैं, मुस्लिम समाज के अंदर कट्टरपंथी लोग हैं, उनकी बातों में न मत आइए। मतलब यार मैं आपसे एक सीधी सी डिमांड करता हूँ, अब अगर आप सीधे ब्लेम करते हैं जो मुसलमान बीजेपी के ऊपर आरोप लगाते हैं कि ये गलत करने लग रहे हैं मस्जिद को, आप तीन जगह छोड़ दीजिए, यहाँ पे मस्जिद मत बनाइए, ऑल ओवर इंडिया में आपसे मस्जिद बनाने की कौन मना कर रहा है। लेकिन ज्ञानवापी, अयोध्या, मथुरा ऐसे सेंसिटिव केस है, इनको राजनीति करने का अवसर आप बीजेपी को क्यों देते हैं? के अंदर सबसे बड़ी खबर है वो है यूक्रेन। यूक्रेन को दरअसल यूक्रेन के अंदर युद्ध अभी भी चल रहा है, वहाँ की जनसंख्या तेजी से डिक्लाइन हो रही है। यूक्रेन ने एक नया कानून बनाया है, वो कानून ये है कि जो वहाँ के सोल्जर्स मरते हैं, वो शहीद होते हैं, उनके स्पर्म्स को लेकर के, यानी उनके स्पर्म्स को लेकर के नए बच्चे पैदा किए जा सकेंगे, इसको अलाउ कर दिया है। दरअसल होता कुछ यूँ है, जैसे आ, कोई सोल्जर शहीद होने वाला है, उसको पता चल गया कि मेरी मौत होने वाली है, तो अपने स्पर्म को एक सुरक्षित जगह पे इकट्ठा कर करके उसको स्टोर करके रख जाते हैं ताकि आने वाली उसके परिवार के सदस्यों को वो स्पर्म मिल जाए और आईवीएफ फर्टिलाइजेशन के जरिए, सेरोगेसी प्रोसेस के जरिए उनको लैब्स के द्वारा उनका बच्चा पैदा किया जा सकता है। साइंस की तकनीकी कहाँ तक पहुँच गई है आपको अंदाज़ा भी नहीं होगा। इतनी तेज़ी से ग्रो कर रहा है हमारा समाज, विश्व के अंदर क्या होने लग रहा है इतनी फास्ट में। जो एलोन मस्क है, उन्होंने एक, उनकी कंपनी है न्यूरालिंक, उन्होंने एक ऐसी चिप बना दी है हमारे माइंड में इस लगा दी जाएगी। उस चिप लगाने से ही हमारा माइंड पूरे कंप्यूटर सिस्टम को, मोबाइल को हम अपने माइंड से ही कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कंप्यूटर सिस्टम के सामने हम बैठे और मेरे माइंड के अंदर कोई विचार आ रहा है, जैसे मैंने इस पर एक काफ़ी डिटेल वीडियो बनाई है, वो है नैनो टेक्नोलॉजी के ऊपर, आप इस चैनल पर देख सकते हैं। मैं लिंक उसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, कमेंट बॉक्स में भी। दरअसल नैनो टेक्नोलॉजी की मदद से एक ऐसी चिप बना ली है जिसको ब्रेन में लगा दिया है और हम उससे अपनी कंप्यूटर को कंट्रोल कर सकते हैं। उसको मतलब कोई ऑर्डर देंगे, डिमांड देंगे तो उसके अकॉर्डिंग वो आ, काम करने लग जाएगा। हमको अब बटन दबाने अंदर सबसे बड़ी खबर है वो मालदीव मालदीवियन पार्लियामेंट के अंदर यहाँ के जो सांसद हैं उनके बीच में लात लात गुस्से लात घूसे से फाइटिंग होने लग रही है। यानी कि भाई साहब
अबे लग रहा है। छोड़ अबे अरे क्या बोलते हैं उनको? अरे नो।
पूरा सीन यहाँ पर बॉलीवुड मूवी की ऐसा लगता है देख करके बॉलीवुड फिल्म की शूटिंग हो रही हो, लेकिन ये इस बात में लड़ाई हुई पक्ष और विपक्ष, जिस पार्टी के पास में मेजोरिटी है उसकी सरकार है और जो विपक्ष में सरकार है उनके बीच जो आपस के सांसद हैं वो लड़ने लग रहे हैं। लड़ इस बात पे रहे हैं, जो सरकार है उसने चार नए कैबिनेट मेंबर्स को अप्रूवल दिया, नए चार मेंबर इस पे नाराज होकर के अपोजिशन में फाइट बाज गई। अब अपोजिशन ने, जो अपोजिशन में दो पार्टियां थी, विपक्ष में दो पार्टियां थी और दो पार्टियों ने मिलकर के गठबंधन की सरकार बनाई थी। उनके पास में अगर वो जो विपक्ष में है उनके पास में अगर वो दोनों मिल जाएं तो बहुमत हो जाएगा, अगर वे दोनों पार्टियां मिलती हैं तो <clears throat> वही जो, जो हमारे देश के श्री प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ में उन्होंने कमेंट किए थे गलत, लेकिन उनकी एक मिनिस्टर ने गलत कमेंट किए थे, उन्होंने भी इनडायरेक्टली इंडिया के ऊपर अटैक किए थे शब्द के जरिए, उनकी सरकार गिर सकती है। इतना भूचाल आया हुआ है मालदीव के अंदर। तो हम अपनी वीडियो के तीसरे पार्ट में एंटर करते हैं जिसका नाम है पॉलिसी कोल, जिसके अंदर हम सरकार की डिफरेंट पॉलिसी को समझने की कोशिश करेंगे। दरअसल जो जो पिछले साल में न्यूज आई थी जोशीमठ को लेकर के कि जोशीमठ तिरक रहा है, उसमें दरार आ गई है, वो गिरने वाला है, उस पर जी एस I ने एक रिपोर्ट सबमिट की है। इंडिया की एक एजेंसी है, उन्होंने काफ़ी इस पर सर्च किया है। दरअसल इस ये दरार किस वजह से आई है, पूरे पहाड़ में वहाँ के टाउन्स के अंदर इतने लोग हैं, उनके पूरे घरों के अंदर रात रात में दरार आ गई। उन्होंने कहा है कि जो अनप्लान्ड डेवलपमेंट किया गया है इस रीजन में, दरअसल जो पहाड़ों के अंदर हमने गंद मचाई है, वहाँ पे पहाड़ों के अंदर उनको भी आज़ाद नहीं छोड़ा। ह्यूमन सिविलाइजेशन ने इतनी बुरी तरह से तबाही मचाई है नेचर के अंदर, पेड़ों को काट पी कर पीट करके जो इकोलॉजिकल जो डिस्टर्बेंस था, जो बैलेंस था, उसको बिगाड़ दिया है। इसकी वजह से भारी तबाही आने वाली है। क्लाइमेट चेंज दोस्तों हमारा हम सब के लिए एक सबसे बड़ा खतरा उभर बन करके उभरने वाला है। ग्लेशियर्स पिघलने लग रहे हैं, हमारी नदियों के अंदर 10 20 50 सालों के अंदर पानी ख़त्म हो जाएगा। सबसे बड़ी पानी पीने की समस्या आएगी हमारे पास में, क्योंकि ग्लेशियर्स के अंदर से बर्फ़ पिघलने लग रही है, वहाँ पे बर्फ़ सारी पिघल जाएगी तो वहाँ पे पानी नहीं। खबर रही कि एक फरवरी को फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण ने बजट पेश किया, अपना छठवां बजट और सरकार का दसवां बजट पेश किया। दरअसल ये जो इस लास्ट ईयर में 2024 में बजट पेश किया वो सरकार का इंटीरियम बजट था, यानी कि अंतिम बजट था। अंतिम बजट को पूरी तरह से पेश नहीं किया गया, उसको जितने महीने बचे दो तीन महीने के लिए जो योजना है वो कंटिन्यू रहेंगी। लेकिन जैसे ही 2024 में इलेक्शंस के बाद में या बीजेपी की सरकार बने या कांग्रेस की या या किसी अन्य पार्टी की सरकार बने, वो पार्टी यहाँ पे अपना बजट लेकर के आएगी। लेकिन गवर्नमेंट की जो प्रोग्राम चले हैं, अपनी उपलब्धियाँ बनाई, ये बजट नहीं उससे ज़्यादा कहीं एक पार्टी का एक चुनावी चुनावी भाषण था। एक भाषण की तरह मुझे लगा, मैंने सुना था, उसके अंदर सारी जो योजनाएं कंटिन्यू हो रही हैं, दस साल से प्रोग्रेस होने लगी है, उसके बारे में बताया गया। सबसे बड़ी इंटरेस्टिंग बात ये थी कि निर्मला सीतारमण जी ने जो अनएम्प्लॉयमेंट के लिए, रोज रो, बेरोजगारों के लिए और रोजगार के अवसर क्रिएट करने के लिए ऐसे कोई आ, अपने फंड एलोकेट नहीं किए,
मगर क्यों?
एलो अपने फंड नहीं दिए, जिसकी वजह से देश के अंदर जो अत्यधिक महंगाई बढ़ी हुई है और जो रोजगार बेरोजगारी की समस्या है उसको कम किया जा सके। लेकिन सबसे अच्छा एस्पेक्ट ये था जो हमारे बजट का, इसका कि गवर्नमेंट ने अपनी आ, कुछ वैक्सीन्स के लिए कई करोड़ रुपए एलोकेट किए हैं,
ये जिसमें जो कैंसर्स की cervical cancer होती है फीमेल्स के अंदर और
की वैक्सीन के लिए अपने कुछ फंड एलोकेट किए हैं। आपको जानकर के हैरानी होगी कि पिछले साल चौदह लाख लोगों को कैंसर हुआ, जिसमें से नौ लाख लोगों की तो डेथ हो गई। अब एक बॉलीवुड की स्टार अभी रिसेंटली में उसकी डेथ हुई है cervical cancer की वजह से, यानी कि उसकी गर्भाशय में एक कैंसर हुआ, उसकी पूजा पांडे की डेथ हुई है। हैरानी होगी जो साढ़े सात लाख औरतों के अंदर जो गर्भाशय के अंदर कैंसर और अन्य कैंसर्स होते हैं, उनसे सबसे निपटने के लिए सरकार ने अपनी वैक्सीनाइजेशन का प्रोग्राम लगाया चलाया है, जिसमें नौ साल से लेकर के चौदह साल की लड़कियों को वैक्सीन लगाई जानी है। वह अब वित्त मंत्री जी ने यही बताया, जो पीएम किसान सम्मान निधि के अंदर आर जो किसान हैं उनको छः हज़ार रुपये प्रति सालाना दिए जाते हैं और प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना जिसमें तीन हज़ार रुपये पर मंथ दिए जाती है पेंशन के रूप में साठ हज़ार से ऊपर अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करने वाले लोगों के लिए। कि उसने किस तरह से ई के वाई सी के रूप में जो हम पहले करवाते थे उसमें एक हज़ार रुपये लगते थे, अब पाँच हज़ार रुपये लगते हैं। सरकार ने तेरह पॉइंट पाँच करोड़ तेरह साढ़े तेरह करोड़ लोगों को मल्टी डायमेंशनली पुअर से बाहर निकाला है। फोर्स पार्टिसिपेशन रेट जो फीमेल्स का हुआ करता था, labour labour female participation rate था तेईस पॉइंट तीन था दो हज़ार सत्रह में, वो सैंतीस परसेंट दो हज़ार तेईस में बढ़ कर के कर दिया गया है। भारत की जो सबसे बड़ा रेमिटेंस रेमिटेंस भेजने में एक सौ पच्चीस बिलियन डॉलर बाहर से दो हज़ार तेईस के रूप में प्राप्त हुए हैं। दरअसल जो फीमेल जो औरतों की संख्या है जो फैक्ट्री के अंदर काम करती है उसको कहते हैं labour force participate labour female participation rate. उसको सरकार ने बढ़ा करके 2017 में जो आंकड़े कम हुआ करते थे उनको सैंतीस तीस परसेंट तीस परसेंट से सैंतीस परसेंट तक बढ़ा दिया है। और जो बाहर से लोग रेमिटांस जो बाहर के हमारे देश में काम नहीं करते दूसरे देशों में पैसा कमा करके इस देश में भेजते हैं, वो काफ़ी रिकॉर्ड तोड़ भारतीयों ने दूसरे देशों से पैसा कमा करके हमारे देश में भेजा है। लेकिन हमारी ये सरकार टेक्नोलॉजी होने के बावजूद भी सरकार उनके लिए वोट डालने का एक सिस्टम तक नहीं बना पाई है। ये हमारी एक नाकाम नाकामयाबी रही।
तीसरी सेगमेंट में सबसे बड़ी खबर है,
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आठ सौ करोड़ रुपए दिए हैं सुप्रीम कोर्ट को के कॉम्प्लेक्स के एक्सपेंशन के लिए, यानी कि सुप्रीम कोर्ट की का, का, कार्यशाल कार्य प्रणाली सुप्रीम कोर्ट की कार्य प्रणाली को और सुनिश्चित बनाने के लिए और जल्दी फास्ट हमको न्याय मिले, इसके लिए 800 करोड़ रुपए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एलोकेट किए हैं सुप्रीम कोर्ट के लिए। ये सरकार का एक काफ़ी बड़ा अच्छा डिसीजन है। सरकार इससे ई डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स बनाए जाएंगे और सभी लोगों को, जो लोग परेशान होते हैं उनके लिए सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स और सारे कोर्ट्स की नई वेबसाइट बनाई जाएंगी सरकार, और उस जल्दी से जल्दी ई कोर्ट के जरिए, ई डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जरिए लोगों को न्याय मिल सके, इसलिए सरकार ने इतने रुपए खर्च किए हैं।
ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया है ministry of Jal Shakti with state government.
जो मंत्रालय, जल शक्ति मंत्रालय ने राज्य सरकार को साथ में एमओयू साइन किया है, यानी कि जो चंबल और पार्वती, काली सिंध और उसकी सहायक नदियां हैं उनको जोड़ करके एक ईस्टर्न राजस्थान कैनाल प्रोजेक्ट चलाया जाएगा, जो दो राज्यों के होकर के गुजरेगा, एक मध्य प्रदेश और राजस्थान। इंटरेस्टिंग बात यह है कि दोनों के अंदर बीजेपी की गवर्नमेंट है, इसलिए आप इस इंटरलिंकिंग वाटर डिस्प्यूट की समस्या नहीं आई। अगर ये सरकारें, अगर राजस्थान में कांग्रेस की आ जाती और बीजेपी की एमपी में होती तो ये प्रोजेक्ट नहीं हो पाता कंप्लीट। इसलिए इन दोनों जगह पे एक ही सरकार की गवर्नमेंट है और सेंटर में भी गवर्नमेंट है। इसका फ़ायदा ये हुआ है कि एक जो ईस्टर्न राजस्थान के एमपी के तेरह जिलों को ड्रिंकिंग वाटर और इंडस्ट्रियल वाटर मिलेगा इस ईस्टर्न राजस्थान कैनाल प्रोजेक्ट से। ये काफ़ी बड़ा एक अचीवमेंट गवर्नमेंट का है। अगर ये प्रोजेक्ट कंप्लीट होता है तो कई सारी समस्याएं हमारी सॉल्व होगी। जो चंबल
बात तो सही है। <laughs> दौड़ना तो पड़ता है।
चंबल का पानी, उसकी सहायक नदियों का पानी है जो यूज नहीं हो पाता है, जो सूखे वाले इलाकों में उनका लोग कृषि के लिए और अन्य कामों के लिए यूज करेंगे और अपना भविष्य सुनिश्चित करेंगे। पीएम नरेंद्र मोदी ने परीक्षा पर चर्चा करते वक्त 2024 में स्टूडेंट को एक सलाह दी है, वो है excessive use of screen time, यानी कि जो हम मोबाइल स्क्रॉल करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा मोबाइल स्क्रॉल करते चले जाते हैं बच्चे, इसकी कई सारी समस्याएं पैदा हो सकती हैं। इससे कई सारी समस्याएं ये हैं, ओबेसिटी, स्लीप डिसऑर्डर, यानी कि जो मोटापा है, जो सोने की समस्या है, और कई सारी एंजाइटी, डिप्रेशन, खामा खाम में हमारे एक तरह से गुस्सापन, इस तरह की कई सारी समस्याओं को हम अपने आप में जन्म दे रहे हैं। किससे? ज़्यादा से ज़्यादा मोबाइल चला करके। क्यों ना इस मोबाइल को कम से कम यूज करें अपने बेहतर भविष्य के लिए। जो अगर आप इस पेरेंट इस वीडियो को देख रहे हैं, अपने बच्चों को मोबाइल देते हैं तो उस एक लिमिटेड टाइम के लिए उनको फ़ोन दें और उनकी क्लासेस चलती हैं, उन पर एक कड़ी नज़र देखें, वो क्लासेस चला रहे हैं या उसमें कुछ अलग ही चलाने लग रहे हैं। इसके लिए पेरेंटल कंट्रोल करके एक फीडबैक आता है गूगल के अंदर, सेटिंग्स के अंदर, उसको ऑन करके रखें ताकि आपके बच्चे गलत कंटेंट को न कंज्यूम करें।
भूल गई। ए, ए, सुन सुन इधर बेटे।
आते हैं अपनी वीडियो के फोर्थ सेगमेंट, फोर्थ पार्ट के अंदर, जिसके अंदर नॉनसेंस न्यूज़ है। अगर ये इंटरेस्टिंग न्यूज़ है, ये इस, इस पार्ट की सबसे इंटरेस्टिंग न्यूज़ है जो आपको कॉमेडी के साथ में जो लीगल न्यूज़ है क्या होने लग रहा है। दरअसल हुआ कुछ यूँ, जो झारखंड के जो चीफ मिनिस्टर हैं hemant soren ने रिजाइन कर दिया। इन पर रात में वीडियो लाइव कर रहे थे sudhir chaudhary aajtak पर, उन पर एक क्वेस्ट ठोक दिया जाता है इस वीडियो के लिए। मतलब वो कुछ वीडियो बनाने लग रहे हैं, लेकिन पब्लिक भी कुछ भी करने लगती है यार। उनके ये पुराने वाली वीडियो को वायरल कर दी थी। जो
दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच ने इन दोनों संपादकों को गिरफ्तार किया है। Jindal steel and power company के चेयरमैन नवीन जिंदल की शिकायत पर sudhir chaudhary और समीर आहलूवालिया को गिरफ्तार किया गया है। नवीन जिंदल ने आरोप लगाया था कि कोयला घोटाले पर कवरेज रोकने के बदले जी न्यूज के संपादक sudhir chaudhary और जी बिजनेस के संपादक समीर आहलूवालिया ने 100 करोड़ रुपए मांगे थे।
जो <clears throat> sudhir chaudhary की एक बात मेरे को समझ में नहीं आती, जो प्रधानमंत्री का उन्होंने इंटरव्यू लिया था जब वो पकौड़े बेचने वाले को रोजगार
आपके जी टीवी स्टूडियो के बाहर कोई पकौड़े बेचता है और शाम को 200 रुपया कमा करके घर जाता है, उस व्यक्ति को आप रोजगार मानोगे कि नहीं मानोगे?
बताते हैं, तो यूपी के उन्नाव के अंदर एक लेडी जो एक अपनी एक माँ अपनी जीविका चलाने के लिए अपने बच्चों के साथ में पुल के ऊपर सब्जियाँ बेच रही थी साइड से होकर के, लेकिन उसको पता था उसकी सब्जी को उठा करके फेंक दिया जाता है। लेकिन जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी sudhir chaudhary से कहते हैं कि पकौड़े बेचने को रोजगार है आपकी ऑफिस के बाहर, लेकिन ऑफिस के बाहर पकौड़े कौन बेचने देगा आपको, ये समझिए। sudhir chaudhary को इस बात पर ट्रोल किया जा रहा है। उनके पुराने जो केसेस रजिस्टर्ड थे उनको जो जेल की सजा हुई थी इसके लिए ट्रोल किया जा रहा है, और hemant soren के लिए भी उन पर एक मुकदमा केस दर्ज हो गया है S T S S T S C act S T act के जरिए। Bigg Boss, bigg boss 17 grand final जीत करके आते हैं Munawwar Faruqui, जो उनके मुंबई के अंदर ग्रैंड शो काफ़ी कम से कम दो ढाई लाख से ज़्यादा फैन वहाँ पे मौजूद होते हैं, काफ़ी बड़ा उनका सेलिब्रेशन करते हैं, लेकिन तभी उन पर FIR दर्ज हो जाती है। FIR दर्ज भैया जी का तो कट गया, भैया जी के ऊपर FIR इसलिए
नहीं नहीं नहीं, मेरी गलती है। नहीं बाबा नहीं, मेरी गलती है यार।
दर्ज होती है कि उनके एक फैंस ने, जिसका नाम यूसुफ खान है, यूसुफ खान ने ड्रोन से उनकी एक वीडियो बना दी। लेकिन मुंबई के अंदर ड्रोन उड़ाना प्रोहिबिटेड है, मतलब बिना परमिशन के आप ड्रोन नहीं उड़ा सकते, क्योंकि मुंबई के अंदर एक टेरर अटैक हुआ था। अगर ड्रोन्स के अंदर अब क्या आतंकवादी भी सतर्क हो गए, टेक्नोलॉजी के साथ में बदलने लग रहे हैं, वो भी ड्रोन्स के अंदर बॉम्ब फिट कर देते हैं और छोड़ देते हैं। इसी ऐसी घटना पब्लिक के अंदर ना हो जाए इसलिए केस पुलिस ने उनका ड्रोन जब्त कर लिया है। कंफ्यूजन दूर करने वाला हूँ, जो bigg boss O T T season 2 हुआ था, जिसको एलविश यादव विजयी बिन मतलब जीत करके आए थे, और जो bigg boss 17 है इसके अंदर काफ़ी थिन लाइन डिफरेंस है। दरअसल 2015 के 15 में बिग बॉस जो हुआ था वो फ्लॉप हो गया था। जब से ही जो इसको कंडक्ट कराने वाली संस्था है, उसने कहा कि हम इसको दो रूप में कराएंगे। जो bigg boss O T T भी O T T season two हुआ था उसके अंदर वो केवल मोबाइल ऐप स्टोर्स पे और जो ओ टी टी पे ही दिखाया जाएगा, लेकिन इसको टीवी पे और जो टीवी चैनल्स के ऊपर इस bigg boss 17 को दिखाया गया है, जो मेन प्रोग्राम है। आपको कैसी लगे ये वीडियो? अगर आपको कोई भी कमी लगती है या अच्छी नहीं लगती है तो अगर इन वीडियो को आप डिसलाइक कर सकते हैं और आप अगर अपना एक सुझाव देना पाएँ ताकि हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में कोई सुधार कर सकें, इसलिए आप सुझाव कमेंट बॉक्स में तो दे ही सकते हैं।